नमस्कार, आप देख रहे हैं Chaupal Samachar. Chaupal Samachar की हर खबर समाज पर करती है असर। आज मैं इस खबर को आपको दिखाने जा रहा हूं। ये खबर भी समाज से जुड़ी है और संबंधित है कोविड वैक्सीनेशन से। आपने कई सारे video देखे होंगे जहां पर आपने देखा होगा कि वैक्सीनेशन के लिए जब कर्मचारी आते हैं तो वैक्सीन लेने के लिए लोग तैयार नहीं हो रहे हैं। बड़ी मशक्क़त के बाद लोगों को मनाया जा रहा है, कोई पेड़ पर चढ़ रहा है तो कोई भाग रहा है। हाल ही में एक video वायरल हुआ है जिसमें कि यह video बलिया का बताया जा रहा है और इसमें जो वैक्सीनेशन के लिए लोग कर्मचारी आए हैं, ये कर्मचारी के साथ तो उठापटक कर दी गई उस वैक्सीन जो नहीं ले रहे थे उनके माध्यम से। तो देखिए, मैं यही कहना चाहूँगा कि आप सभी दर्शकों के लिए आज का ये video बहुत ही महत्वपूर्ण है। इस video को पहले देखें, समझें और आप भी कमेंट करें कि क्या ऐसा होना चाहिए। पहले उससे वायरल video को अपने अंदाज में, अपनी नज़र से भी देखें क्या कुछ मामला हुआ है।
आपको लेना ही पड़ेगा। रुक जाओ। हम नहीं लेंगे। लेना ही पड़ेगा। हम नहीं लेंगे। नहीं, आपको लेना ही पड़ेगा। आपको लेना ही पड़ेगा टीका।
टीका लेना है भाई, आप लोग को भी टीका लगवाना।
हम बाद में लेंगे, हम बाद में लेंगे। आपको टीका लेना ही पड़ेगा।
बाद में लेना तो अभी ले लो, बाद में फ्री मिलेगा अभी।
नहीं लेंगे। आपको नहीं लेंगे।
अभी आपको लगवाना पड़ेगा।
हम नहीं लगाएंगे। आपको लेना ही पड़ेगा।
वही मैं कहना चाहूँगा कि आपने इस video में देखा कि किस तरह वो जो व्यक्ति है वो उठा पटक कर रहा है। और मैं आपको बताऊं कि वो, वो व्यक्ति मेरी विचार से, मेरे नज़र में वो व्यक्ति गुनहगार नहीं है, वो व्यक्ति गुनाह नहीं कर रहा है। समझदारी की कमी है ऐसा कह सकते हैं आप, या जागरूकता का अभाव है ऐसा कह सकते हैं आप। ऐसा नहीं कि वो कर्मचारी हैं उनके साथ उन्होंने ज़बरदस्ती मारपीट की है या कुछ और बात है। मेरी नज़र में जो मैं कहना चाहूँगा आपको, ऐसे आपको क्या लग रहा है ज़रूर कमेंट करें। देखिए, वास्तविकता यह है कि आज भी गांव ग्राम की जगह में, गांव ग्राम की जो स्थिति है हमारे यहाँ, बिहार की स्थिति विशेषकर है, लोग बहुत ही अभी भी कम जागरूक हैं। कोरोना को लेकर के भी इतनी जागरूकता फैली है, बहुत सारे लोगों ने इस पर काम किया है, लेकिन गांव में भी आज कम जागरूक है। और कुछ मिथ्या, कुछ ऐसी जानकारी भी लोगों के बीच घूम रही है कि वैक्सीन को लेकर लोग नकारात्मक हुए हैं। शहर में देखा गया है कि शहर के जगहों पर वैक्सीनेशन को लेने के लिए लोग ज़्यादा जागरूक हैं, गांव में उस स्तर की बात अभी तक नहीं पहुंच पाई है। तो सबसे पहले मैं यही कहना चाहूँगा आप सभी दर्शकों के माध्यम से और संबंधित अधिकारी, पदाधिकारी, कर्मचारी को भी कि यदि आप कभी भी इस तरह के कार्यक्रम के लिए जब आप गांव में जाएं तो लोगों को पहले बिठाएं, उन्हें समझाएं कि ये वैक्सीन है और इस वैक्सीन से आपको किस तरह का लाभ होता है, वो आप पहले दिखाएं, उन्हें समझाएं। जब वो समझ जाते हैं तब जाकर उसे वैक्सीन लगाने का प्रयास करें। नहीं तो मेरे मैंने आपको जो मैंने जो दे अभी जो आ, मैं जो देख रहा हूँ आपकी यहाँ की स्थिति, जो कर्मचारियों के साथ जो हो रहा है, इससे किसी भी तरह के जो सकारात्मक बात यहाँ पर नज़र नहीं आ रही है। इससे बहुत बड़ी दुर्घटना हो सकती है, समस्या हो सकता है। और अभी आप देख रहे हैं कि एक तरफ पानी है, दूसरे तरफ जो है वो वो वो, वो वहाँ पर नदी का माहौल है। तो यहाँ पर अगर उठापटक हो गई, यहाँ पर कोई चोट लग जाता, किसी को और दिक्कत हो जाती, तो कितनी बड़ी समस्या होती। और गुनहगार यहाँ पर दोनों लोग अपने अपने स्तर से, एक तो अपने की बचाव करने के लिए बात कर रहा है, उसे कहीं ना कहीं से ये सोचना हो रहा है कि हम अगर वैक्सीन लगाते हैं तो दिक्कत हो जाएगी, तो उन सारी चीज़ों को बदले बगैर अगर उसे वैक्सीन लगाया जा रहा है तो वो हो सकता है कि वो नकारात्मक प्रभाव के कारण, वो अपने मन में उसका उल्टा सोचने के कारण उसका कुछ दिक्कत भी हो जाए। तो इसको लेकर मैं ज़रूर आपसे अपील करना चाहूँगा Chaupal Samachar के माध्यम से कि जो भी दर्शक हमारे इस video को देख रहे हैं, सबसे पहले तो इस video को फॉरवर्ड करते हुए ये ज़रूर कमेंट करें आप कि वैक्सीन बेहतर है, जिससे कि और लोग जागरूक बने। साथ ही साथ मैं ये भी कहना चाहूँगा कि आप कर्मचारी अगर हमारे इस video को जो देख रहे हैं, आपको मैं आगाह करूंगा क्योंकि गांव ग्राम चौपाल जो जुड़ा हुआ है गांव ग्राम से, हमने वो स्थिति देखी है, वहाँ की बातें को मैंने महसूस किया है, तो वहाँ जाकर आपको पहले जागरूक करना पड़ेगा, तभी जाकर लोग वैक्सीन में शत प्रतिशत वहाँ पर सफलता मिल पाएगी, नहीं तो दिक्कत होगी। और कितने को आप इस तरह से पछाड़ पछाड़ कर इंजेक्शन लगाएंगे, तो ये अनुचित भी होगा। तो आप दर्शकों के लिए यही है, मैं अपने स्तर से भी कहना चाहूँगा कि आप सभी लोग जागरूक बने। कोरोना एक वैश्विक महामारी है जिसमें पूरी दुनिया जो है वो प्रभावित हुई है। इंडिया में भी बहुत लोग, जो भारत में हमारे बहुत लोग प्रभावित हुए अपने कोरोना के कई सारे लहर को आपने देख देख लिया है। और ये तीसरा वेव अभी हमारे यहाँ जो महसूस किया जा रहा था, तो इसमें भी बचाव का एक ही मात्र उपाय है जो वैक्सीन है और सोशल डिस्टेंसिंग है। तो इस दोनों का पालन करें, सुरक्षित समझें, सभी लोग वैक्सीन लें और दूसरे को लेने के लिए भी प्रेरित करें। तो आज के लिए बस इतना ही। इस video को ज़्यादा से ज़्यादा लोग शेयर करें, मेरा यही आग्रह होगा। और Chaupal Samachar से यदि नहीं जुड़े हैं तो जुड़ जाए। ये समाचार आप सभी के लिए है, समाज की बेहतरी के लिए है, तो जुड़ जाएं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पेज को लाइक कर लें। instagram पर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं, Twitter पर भी आप हमें फॉलो कर जुड़ सकते हैं। व्हाट्सअप का भी नंबर डिस्प्ले कर रहा है, व्हाट्सअप से भी आप हमें संपर्क कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। कैमरा पर्सन राहुल कुमार के साथ मैं हूं Abhishek Anand, Chaupal Samachar के लिए धन्यवाद।